देश को मिल गई पानी में चलने वाली पहली मेट्रो। कैसे पनडुब्बी वाली मशीन से बनी देश की पहले पानी वाली मेट्रो। Uttarkashi की तरह यहाँ भी ढहने वाली थी सुरंग, हाईकोर्ट ने रुकवा दिया था काम, फिर आया बड़ा आदेश। आखिर पानी के अंदर चलने वाली मेट्रो ने हिंदुस्तान को कैसे पहुंचा दिया London के बराबर, जानकर हो जाएंगे हैरान। पानी के अंदर सुरंग और फिर सुरंग के अंदर से गुजरती ये मेट्रो की तस्वीर देखकर कई लोगों के दिमाग में एक ही सवाल उठ रहा है कि आखिर ये बना तो बना कैसे? जिस पानी की गहराई में इंसान नहीं पहुंच सकता, वहां 33 मीटर की गहराई में सुरंग आखिर कैसे खोदी गई? कुछ दिन पहले ही Uttarkashi में सुरंग धंसने से दर्जनों मजदूर फंस गए थे। ऐसे में यहाँ के पानी की सुरंग में अगर मजदूर फंसते तो ज्यादा खतरा हो सकता था। तो आखिर इन चुनौतियों से इंजीनियर और मजदूरों ने कैसे पार पाया, ये जानना वाकई हर किसी के लिए जरूरी है। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि जो मशीनें वहां सुरंग बनाने का काम कर रही थी, अगर उन पर पानी का दबाव पड़ता तो वो सबमरीन पानी की पनडुब्बी बन जाती और फिर उसी के सहारे मजदूरों की जान बचाई जाती। वहां हर समय किसी भी आपदा से निपटने के लिए टीमें तैयार होती। बावजूद इसके साल 2017 में जब सुरंग बनना शुरू हुई तो सितंबर 2019 में टीबीएम मशीन एक पत्थर से टकरा गई। नतीजा ये हुआ कि सुरंग में मिट्टी भर गई, कई चीजें क्षतिग्रस्त हो गई। आनन फानन में लोगों को दूसरी जगह शिफ्ट किया गया, मजदूरों को सुरक्षित निकाला गया। मामला हाईकोर्ट गया तो तुरंत काम पर रोक लगा दी गई। लेकिन फरवरी 2020 में जब कई महीनों तक मिट्टी नहीं धसी तो काम एक बार फिर शुरू किया गया और 4 साल बाद इंजीनियर्स ने वो कर दिखाया जो अब तक केवल विदेशों में हुआ। इससे पहले London और पेरिस के बीच Underwater metro चली थी, जिसके बारे में सोचकर हिंदुस्तान के बड़े-बड़े लोग भी हैरान होते थे। लेकिन अब दौर बदल चुका है। अब हिंदुस्तान की जनता भी Underwater metro की सवारी कर रही है। करीब 570 मीटर Under water के इस हिस्से को पार करने में 45 सेकंड का समय लगता है। उस समय आपको मेट्रो के बाहर मछलियों और तरह-तरह के जीव जंतु दिखाई देंगे, जैसा कि आप इन तस्वीरों में भी देख सकते हैं। इन तस्वीरों को देखकर आपके जहन में अब ये सवाल भी आ रहा होगा कि अगर मेट्रो के अंदर पानी घुस गया हो तो क्या होगा, तो जरा इसका जवाब भी जान लीजिए। दरअसल हुगली नदी के तल से 17 मीटर नीचे खुदाई कर ये सुरंग बनाई गई। सुरंग को बनाने में पानी रोकने वाले मजदूर सीमेंट और कंक्रीट डाल गए और इनकी निन्यानवे दशमलव नौ फीसदी गारंटी ये है कि इसके अंदर पानी नहीं घुसेगा। वहीं सुरंग बनाने वाले प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने सोचा कि अगर पानी के अंदर साधारण सुरंग बनाएंगे तो लोगों को इस बात का एहसास ही नहीं होगा कि वो पानी के अंदर है। यही कारण है कि अंदर पेंटिंग करा दी गई ताकि लोगों को लगे कि मेट्रो पानी से गुजर रही है। Kolkata मेट्रो प्रोजेक्ट के डायरेक्टर बताते हैं कि साल 2010 में टनल बनाने का कॉन्ट्रैक्ट एफकॉन्स कंपनी को दिया गया। एफकॉन्स ने जर्मनी कंपनी हेरन कनेक्ट से टनल बोरिंग मशीन यानी कि टीबीएम मंगवाई। इन मशीनों के नाम प्रेरणा और रचना है, जो एफकॉन्स के एक कर्मचारी की बेटियों के नाम है।
जैसा नाम वैसा काम भी देखने को मिला। पहले इंजीनियर्स ने प्रेरणा ली और फिर ऐसी रचना कर दी कि आज दुनिया भारत को सलाम कर रही है। पीएम मोदी ने भी इस Underwater metro में सफर किया। इस दौरान उनके साथ बच्चे भी बैठे नजर आए, पर ममता बनर्जी न्योता मिलने के बाद भी नहीं आई, जो ये दिखाता है कि राजनीति के चक्कर में कैसे कुछ नेता विकास की यात्रा में भी शरीक नहीं होना चाहते। वाकई इत्तेफाक की बात है कि देश में पहली मेट्रो भी Kolkata से शुरू हुई थी और देश की पहली Underwater metro भी इसी शहर से शुरू हुई है, जहां की औद्योगिक विकास की कहानियां किताबों में पढ़ने को मिलती हैं। आपका इस मेट्रो के बारे में क्या कुछ कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।